हाई है हाई है हालो दोस्तों कैसे हैं आप लोग दोस्तों वीडियो को इंट्रडेक्शन देख करता है आप समझे होंगे कि आज की वीडियो में हम यहां पर एक स्मार्ट वोच लेकर आए हैं आपके लिए इसकी प्राइजिंग काफी जादा यहां पर अच्छी लगने वाली आपको सुनने के बाद तो वीडियो के लाश तक आप बने रहे हैं तो आपको सबी डिटेल्स पता चल जाएंगी यहां पर अगर मैं वोच का नाम करो तो यहां आती है बिलिट्स वूल्फ की तरफ से जहा में लगता है साथ साथ अगर मैं देखूं यहां पर कंटेंट्स की तो आपको बॉक्स के अंदर काफी ज्यादा चीज़ें यहां पर मिलने वाली है इस एक वाच के साथ सबसे पहला आपको मिलते हैं यहां पर दोस्तों सिलीकन के स्ट्रैप जिने आप अटेज कर सकते हैं यहां पर दोस्तों काफी अच्छी प्राइजिंग इसकी है मैं वादा करता हूँ गर आप वीडियो को लास तक देखें तो आप चोग जाएंगे इतने अच्छे वीजर्स के साथ यह स्मार्ट वोच आती है तो यहां पर सबसे पहले आपको मिलती है यूजर मैनूल और यह यहां पर इसे मैं यूसफुल मैनूल ही बोलना चाहूँगा तो आप इसे जरूर से पढ़ लें अगर आप यह स्मार्ट वोच लेते हैं क्योंकि यहां पर काफी जादा डिटेल्स काफी जादा फीचर्स लेका आती है यह स्मार्ट वोच ओवरॉल यहां पर 16 फीचर्स काफी जादा हैलफुल फीचर्स के साथ ही आती है और यहां पर आपको मिलती है इसी बोक्स के अंदर दोस्तिक चार्जिंग केबल जहां पर एक सैड़ आपको मिलती है USB और दूसरी सैड़ यहां पर कुछ अलग तरीके की बनाए गई है जो कि यहां पर मैगनेटिक प्रिं जाती है तो यह काफी अच्छा कॉंसेप्ट है काफी ज़्यादा है यहां पर यूनिक लगता है काफी ज़्यादा यहां पर चलने वाला है चले दोस्तों आगे देखते हैं कि इस तरीके सापको स्ट्राइप अटैच्च करनी है अपनी स्मार्ट वोच के साथ तो कुछ इस काफी ज़्यादा यहां पर अच्छी में बिल्ट बोलना चाहूंगा इस प्राइस सेग्मेंट में दी गई है प्राइस में आपको बताऊंगा वीडियो से बने रहे हैं घबरा हैं नहीं दोस्तों तो यहां पर सबसे अमेजिंग इसकी चीज लगती है कि इस तरीके से स्ट लिए की फ्ल्म हटाते हैं आपको बताते हैं इसके अंदर आपको मिलते हैं दोस्तों IPS डिस्प्ले जहां पर वन पॉंट पॉइंट ती इंचीज की है और साथ साथ यहां पर अगर पिक्सल रिजलिशन की बात करूं तो टूट्ल यहां पर लिए तो नापको डिस्पले मिल करते हैं अब आपको यहां पर साथ ही साथ मिलता है किलो मीटर का कितनी कैलोरी आपने बंगी वोस सभी मिलते हैं हार्ट रेट मोनिटर आपको मिलता है तो यहां पर यहां पर यहां पर यहां पर देखने के लिए मिल जाता है बलड प्रेशर मोड मिलता है जो कि काफी यूनिक बना देता है इसी smart watch को साथ चाहत यहाँ पर आपको मिलता है दोस्तो blood oxygen तो यह काफी ज़्यादा अच्छा feature आपको मिलता है message आपको mode मिल जाता है player music player आपको मिलता है इसी के अंदर यहाँ पर आपको camera mode मिल जाता है जिससे आप smart watch से click करके photos capture कर सकते है other mode भी आपको मिलता है तो यह कुछ इसके features है totally यहाँ पर आपको इसी smart watch के अंदर 16 features मिलता है जो कि सारे ही unique है साथ-साथ आपको इसी watch के अंदर IP68 waterproof certification मिलता है जो कि इसे काफी ज़्यादा unique बना देता है यहाँ पर आपको यह सभी features मिलते है किसी भी option में अगर आपको in जाना है किसी भी option मतलब अंदर की तरफ जाना है तो आप just उसे long press करके रखे touch capacity button को तो आप यहाँ पर अंदर से ले जाएंगे उसके बाद यहाँ पर अगर आपको back जाना है तो back menu में जाकर भी आप आसानी से लोगी में switch कर सकते है तो यह काफी यहाँ पर easy सा interface से smart watch कर काफी जादा features के साथ आती है तो काफी जादा यहाँ पर unique बन जाती है साथ-साथ यहाँ पर दोस्तों आपको total यहाँ इसी smart watch के अंदर seven language के यहाँ पर आपको option मिलता है जैसी आप इसे connect करते है स्मार्टफोन भी रखना है यहाँ पर automatic यहाँ पर pair हो जाता है जैसे ही आपका यहाँ पर smart phone में इसका model number flash होता है आप उसे click कीजिए उसके बाद आप यहाँ पर ready to use हो जाएंगे तो यहाँ पर कुछ इस तरीके से मुझे यहाँ पर model number दिखा और मैंने click कर यहाँ पर pair हो गई तो यहाँ पर total जो भी आपके smartphone की language है उसी में यह फर्श्ट ली यहाँ पर work करता है जैसे यहाँ पर English मेरी preferred language है तो यहाँ पर English में ही यह work करेगा बाकी आपको 7 language का यहाँ पर option मिलता है साथ सिया दोस्तों कर compatibility की मैं बात करो तो Android 4.4 से यहाँ पर above जितने भी devices है उनमें यह आसानी से चलेगी और iOS 8.0 से उपर जितने भी devices हैं उनके अंदर यह easily work करने वाली है साथ साथ यहाँ पर interface आपको काफी ज़्यादा देखने के लिए मिल जाएंगे watch के just आपको click करना है और यहाँ पर आपका interface चला जाएगा आपकी smart watch में तो यह यह काफी ज़्यादा अच्छा फीचर आपको मिलता है सभी notification आप ले सकते हैं किसी भी app की जैसे Instagram, Facebook उसे के साथ यहाँ पर आप alarm set कर सकते हैं आपकी यहाँ पर smart watch वाइबरेट करने लगेगी जिस भी समय का आप यहाँ पर alarm लगाएंगे और यहाँ पर आप shutter mode से तो easily photos भी capture कर सकते हैं तो यहाँ पर काफी ज़्यादे यहाँ पर चीज़ा आपको मिलती है इसी smart watch के साथ और यहाँ पर जो इसका multi sport mode आपको मिलता है महाँ पर आप walking, running, cycling, किसी भी sport mode यहाँ पर separately आप उस task को perform कर सकते हैं और यहाँ पर आप complete result भी उसके मिलने वाले हैं तो चलिए यहाँ पर heart rate monitor करते हैं और यहाँ पर आप देख रहे हैं जो मैं आपको pricing बताऊंगा इस pricing में इस smart watch ने इतने ज़्यादा features यहाँ पर दिखाए हैं यहाँ पर including ने इसके साथ इसलिए मैंने इहाँ पर इससे लिया है और आपके साथ इसका review शेयर कर रहा हूँ क्योंकि मैंने अभी तक तो personally as smart watch नहीं देखी प्रेशर भी monitor कर सकते हैं जैसे कि आप देख रहे हैं यहाँ पर BP भी monitor हो रहा है बड़ी आसानी के साथ एक smart watch यहाँ पर यहाँ पर यह सभी चीज़े कर रही है पर्फॉर्म तो यहाँ पर यह सभी features तो आपको मिलते ही मिलते हैं दोस्तों इस smart watch के साथ और साथ से साथ यहाँ पर आपको काफी ज़्यादा colors भी मिल जाते हैं इस smart watch में यहाँ पर overall तीन आपको strap के color मिलते हैं तो उन्हें भी आप जरूर से चेक कर लिज़े अगर link आपको इसी smart watch के में description में provide करूँगा तो आप उसे जरूर से देख लिज़ेगा अब दोस्तों अगर मैं इसकी pricing की बात करूँ तो सबसे पहले मैं आपको बताना चाहूँगा यह मैंने बैंगूर से purchase की है और मैंने यह pre-order की थी first 500 order spin की pricing चल रही थी 1500 रुपीज इसकी pricing चल रही थी अब currently अगर मैं pricing की बात करूँ तो दोस्तों यहां पर यह 2200 रुपे के असपास हो चुकी है यहां पर इसके pricing भड़ भी सकती है थोड़ी सी कम भी हो सकती है तो आप अगर इसको लेना चाहते हैं तो जरूर से उसे regular चेक करें उसकी website को तो यहां पर दोस्तों यह complete review था blit wolf smart watch का उमीद करता हूँ आपको पसंद आई होगी यह smart watch यहां पर 1500 रुपे मैंने इसके लिए पे किये थे दोस्तों 1500 रुपे में इतनी अच्छी build quality इतनी अच्छे features आपको अगर मिल रहे हैं तो यहां पर यह मैं तो बोलना चाहूँगा मेरे लिए तो यह personally काफी ज़्यादा अच्छी smart watch निकल कर आई है पीछे की तरफ आपको इस तरीके का interface देखने के लिए मिलता है जहां पर सेंट्रम आपको मिलते हैं सेंसर्स और उपर की तरफ आपको मिलते हैं अबरोल दोस्तों यह था complete यहां पर review bleed wolf smart watch का जो कि आपको 1500 रुपीज के अंदर मिल जाएगी लिंक्स आपको description में मिल जाएंगे price यहां पर drop होता रहता है तो जरूर से आप check करते रही घवराय मिलकुल भी नहीं यहां पर आपको भी low price में मिल सकती है काफी जाद अच्छे features के साथ आती है तो जरूर से आप इसे purchase कर सकते हैं फिर दोस्तों मिलते हैं को नई interesting वीडियो के साथ टेके ट्रिल्लें बाबाए जैहिन जै भारत